आत्मीय स्वजनों, जय श्री Krishna. समग्र विश्व आज पुनः एकदा भगवान श्री Krishna के आगमन का पर्व जन्माष्टमी महोत्सव मना रहा है। चार विलक्षण बातें परम तत्व की जो हमसे जुड़ी हुई हैं और श्री Krishna से हम प्रेरणा पा सकते हैं, वो मैं आज की शाम आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। सबसे पहला तत्व जो भगवान श्री Krishna का अध्ययन और उसके साथ जुड़ने से जो प्राप्त हुआ है वो है श्री Krishna की सबसे बड़ी विलक्षणता, विपरीतता में श्री Krishna विचलित नहीं होते बल्कि विजयी होने का मार्ग प्रशस्त करते हैं। अत्यंत सामान्य है किसी भी व्यक्ति के लिए कि जब एडवर्सिटी आए, न सोची हुई परिस्थिति निर्माण हो जाए तो व्यक्ति घबरा जाता है, भागने की बात करता है, जैसे भगवत Gita में अर्जुन ने किया। लेकिन श्री Krishna प्रेरणा देते हैं। He doesn't want you to be a victim of the situation. He wants you to be a victor forever. यत्र योगेश्वरः कृष्णो यत्र पार्थो धनुर्धरः तत्र श्रीर्विजयो भूतिर्ध्रुवा नीतिर्मतिर्मम। भगवत Gita के 18वें अध्याय का अंतिम 78वां श्लोक। निरंतर विजय प्राप्त हो तो ये पहली विलक्षणता, विपरीतता में विचलित न हो, विजयी हो। दूसरी बात, भगवान श्री Krishna को उदासी, मायूसी कतई मंजूर नहीं है। Challenging situation will be there. जिंदगी में हमेशा जीवन हमारी धारणा के अनुसार नहीं होता, कुछ अनहोनी भी घटित होती है। तो ऐसी परिस्थिति में उदास न बने, मायूस न बने, प्रसन्न रहें। उससे कुछ उपदेश हमें अस्तित्व देना चाहता है, ये positive एटीट्यूड रखे। इसलिए भगवान आदि शंकराचार्य जी ने श्री Krishna के बारे में कहा, प्रसन्न भानु शोभनम। श्री Krishna के जीवन में कई मुसीबतें आई, कई समस्याएं आई, लेकिन इन सारी समस्याओं में श्री Krishna ने कभी भी अपनी प्रसन्नता को न खोया। ये दूसरी बात हम सीखें। तीसरी बात, Krishna का जीवन रूटीन नहीं है। अधिकतर लोग जीवन में दुखी होते हैं क्योंकि life मैकेनिकल होते जाती है और इस रूटीन से घुटन महसूस करते हैं, बोर्डम महसूस करते हैं। श्री Krishna नित्य मौलिक है, प्रयोगशील है, दिने दिने नवम नवम। ये भगवान श्री Krishna की एक श्रेष्ठ बात हमें सीखनी चाहिए, प्रयोगशीलता। He is new every day. He doesn't repeat himself.
और चौथी सर्वश्रेष्ठ बात श्री Krishna की जो है, वो उनकी जो ऊर्जा है, ये कहां से आती है? परमात्मा श्री Krishna की ऊर्जा का स्रोत है उनका प्रेम। प्रेम की ऊर्जा को जैसे श्री Krishna ने समझा है और जिया है, ऐसा विश्व में कदाचित कोई नहीं जी पाया। तो जैसे हम भगवान रामचंद्र जी के बारे में कहते हैं, रामो विग्रहवान धर्म, ऐसा मुझे आज कहना है, कृष्णो विग्रहवान प्रेम। Shri Krishna is love incarnate. उन्होंने जीवन भर सभी से प्रेम किया, मित्रों से, अपनों से, अनुकूल लोगों से प्रेम करना आसान होता है, सरल होता है, लेकिन Krishna की विशेषता ये रही कि उन्होंने शत्रुओं से भी प्रेम किया है। प्रागट्य के छठे दिन पूतना जो आई है मारने के लिए, वहां से लेकर के 125 वर्ष की इस भूतल पर आयु के बाद परमात्मा जब निजधाम में पुनः प्रस्थान कर रहे थे, उस समय निमित्त रूप में जो जरा पारधी ने तीर चलाया है, उस जरा पारधी को भी परमात्मा श्री Krishna ने प्रेम किया है। तो पूतना से लेकर के पारधी तक सभी को प्रेम करने वाला, फिर गोपियां प्रभु के प्रेम का पात्र बने, बालमित्र सखा जब Krishna के प्रेम का पात्र बने, पांडव श्री Krishna के प्रेम का पात्र बने, नंद यशोदा, देवकी वसुदेव, ये सब परमात्मा के प्रेम का पात्र बने, अष्टपटरानियां प्रभु के प्रेम का पात्र बने, मित्र सुदामा प्रभु के प्रेम का पात्र बने। इसमें कौन सा आश्चर्य है जो शत्रु को भी यदि प्रेम कर सके। तो श्री Krishna प्रेम के प्रतीक है। और मुझे लगता है कि आधुनिक युग में सबसे महत्वपूर्ण बात यह है, जो भी समस्याएं हमारे सामने दिख रही हैं, चाहे वो पारिवारिक या आंतरिक कलह की बात हो, पर्यावरण की समस्या हो, युद्ध की समस्या हो, आतंकवाद की समस्या हो, विभाजन की समस्या हो, कोई भी समस्या, इन सारी समस्याओं की जड़, मूल जो है वो एक है, प्रेम का अभाव। मनुष्य यदि दूसरे मनुष्य से प्रेम करने लगे तो कलह दूर हो जाएंगे, विभाजन दूर हो जाएगा, आतंकवाद नष्ट हो जाएगा, युद्ध की संभावना ही टल जाएगी। मनुष्य यदि प्रकृति से प्रेम करना सीखे, ये कितने प्यारे पौधे, ये इनको प्रेम करना यदि सीखे तो पर्यावरण की समस्या हल हो जाएगी। पृथ्वी को ऐसी महामारियां लाने की आवश्यकता नहीं होगी कि अपने आप को रिजुविनेट करने के लिए। तो Krishna मूर्तिमान प्रेम के स्वरूप हैं। आइए परमात्मा के प्रागट्य के इस महोत्सव में प्रेम का संदेश, मोह का नहीं, प्रेम का, मैं स्पष्ट करूं इस बात को। Krishna ने परम प्रेम, और वही तो भक्ति है, आत्मा का संबंध है, ये परम प्रेम के संदेश को हृदय में स्थिर करके हम जाएं और जीवन को धन्य बनाएं, विश्व को सुंदर बनाएं। पुनः एकदा श्री Krishna कन्हैया लाल की जय।